हेलो दोस्तों, मैं आपके साथ में मनीषा झा लेकर आई हूं आपके लिए एंटरटेनमेंट का डबल डोज। वो कहते हैं ना, प्यार किसी से छुपाए नहीं छुपता। कुछ ऐसा ही हाल bollywood के उन पॉपुलर सेलेब्स का भी है जिनके लाख छिपाने के बावजूद उनकी लव लाइफ का हिंट मिल ही जाता है। ऐसे में कुछ सेलेब्स ने अपने रिश्ते को ऑफिशियल कर दिया तो वहीं कुछ अभी भी अपने रिश्ते को दोस्ती का नाम देते हुए नजर आए। तो आइए हम आपको बताते हैं कि उन सेलेब्स के नाम जिनके Love Affairs पर काफी चर्चाएं हैं। किम शर्मा और टेनिस प्लेयर लिएंडर पेस के रिलेशन को लेकर पहले अफवाहें उड़ी थी। दोनों को वॉक पर और गोवा वेकेशन पर साथ देखा गया था। ऐसे में उनकी रोमांटिक तस्वीरों पर फैंस ने दोनों के रिलेशन के कयास लगाने शुरू कर दिए, लेकिन ये अफवाहें और तेज होती इससे पहले ही किम शर्मा ने लिएंडर पेस संग अपने रिलेशनशिप को Instagram पर ऑफिशियल कर दिया। bollywood गलियारों में जिस जोड़ी के अफेयर की खबर काफी सालों से चली आ रही है वो हैं दिशा पाटनी और टाइगर श्रॉफ। बागी टू में साथ नजर आने के बाद से उनकी रियल लाइफ रिलेशनशिप की खबरें चलने लगी थी। दोनों को इवेंट्स, पार्टीज, जिम और यहां तक कि फुटबॉल ग्राउंड में भी साथ देखा जाने लगा। लेकिन दोनों ही सेलेब्स ने अपने रिलेशनशिप पर आज तक चुप्पी बनाए रखते हुए एक दूसरे को अच्छा दोस्त बताते हैं। एक्ट्रेस श्रद्धा कपूर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर बेहद प्राइवेट रहती हैं, लेकिन पब्लिक की नजर से बच पाना इतना आसान नहीं। बता दें कि श्रद्धा और प्रोफेशनल फोटोग्राफर रोहन श्रेष्ठा के रिलेशन में होने की चर्चा काफी समय से आ रही है। ऐसे में दोनों की शादी की भी अटकलें लगाई जा रही थी। हालांकि श्रद्धा के पापा शक्ति कपूर ने कहा कि रोहन उनके फैमिली फ्रेंड है और उन्होंने अभी तक श्रद्धा का हाथ नहीं मांगा है। क्रिकेट और मनोरंजन जगत का नाता तो बहुत पुराना है। सुनील शेट्टी की बेटी एक्ट्रेस अथिया शेट्टी और क्रिकेटर केएल राहुल को लेकर भी काफी शोर है। ऐसे में इंग्लैंड से उनकी तस्वीरों ने फैंस के शक को और मजबूत कर दिया कि दोनों रिलेशनशिप में हैं। हालांकि अथिया और केएल राहुल ने अभी तक अपने रिलेशन से पर्दा नहीं हटाया, पर उनके सोशल मीडिया पोस्ट तो यही बताते हैं कि वे दोनों रिलेशनशिप में हैं। अगर आपको लगता है कि कियारा आडवाणी और सिद्धार्थ मल्होत्रा सिर्फ अपनी फिल्म शेरशाह के कारण से चर्चा में हैं तो आप गलत हैं। दोनों के अफेयर की खबर टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है। उनके वेकेशंस और पब्लिक प्लेसेस में साथ नजर आना उनके लव अफेयर की ओर साफ इशारा करते हैं। ऐसे में कई बार पूछे जाने के बावजूद दोनों ने इस बात पर कोई हामी नहीं भरी, पर इनकार भी नहीं किया। ऐसे में फैंस को इंतजार है कि कियारा और सिद्धार्थ कब अपने रिश्ते पर ऑफिशियल मुहर लगाएंगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही। एंटरटेनमेंट से जुड़ी और भी चटपटी खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।